मारवाडी समाज का इतिहास पांच हजार साल से भी ज्यादा पुराना है। मानेत्य ये है कि मारवाडी समदाई की उत्पत्ति भगवान राम के पुत्र कुष की 34 पेड़ी महराजा वल्लब देव के पुत्र महराजा अग्रिसेन से हुई। महराजा अग्रिसेन ने महरशी गर्ग के आदेश पर 18 रिशियों से अपने 18 पुत्रों द्वारा 18 यग्न करवाए। और इन्ही 18 रिशियों के नामों पर अपने कुल के 18 गोत्र बनाए। जिसमें पहले गोत्र का नाम गर्ग महरशी गर्ग के नाम पर रखा गया। महराजा अग्रिसेन ने 108 साल तक अग्रोहा पर साशन किया और अपनी प्रजा को अग्रिकल्चर, वैपार, वैविसाय के साथ-साथ मौरल वैल्यूज की भी सिक्षा दी। उन्होंने अपने लोगों को वैविसाय के लिए तराजू दिया और आत्मरक्षा के लिए हत्यार चलाना सिखाया। इस तरह मारवाडी समाज ने शत्रिये और वैश्य दोनों वर्णों के गोन अपनाए। मारवाडी कमिनिटी की उत्पत्ती अग्रोहा प्रदेश हिसार डिस्ट्रिक्ट हर्याना से हुई। लगभग 5,000 साल पहले से लेकर 11th सेंचुरी तक मारवाडी समदाय ने अग्रोहा प्रदेश पर साशन किया। 11th सेंचुरी में महम्मद गोरी द्वारा अग्रोहा पर आक्रमन कर सब कुछ लुटने और भीशन आग लगने के बाद मारवाडी समदाय को अग्रोहा छोड़कर देश के दूसरे राज्य जैसे उत्तरप्रदेश, मद्यप्रदेश और मुख्य रूप से राजिस्थान के म मारवाड में जाकर बसना पड़ा, यहां आने के बाद मारवाडी राजपूत साशकों के साथ ये मुख्य रूप से शत्रिय रहे, और फिर 13th सेंचुरी में अलावद दिन खिलजी द्वारा मेवाड पर आक्रमन करने के बाद से ही मारवाडी समदाय ने धीरे धीरे वैपा की ओर रुझान किया, सोल्वी शताब्दी आते आते इन्होंने पूर्ण रूप से वैश्वर्ण के गोड़न अपना लिये और फिर बहतर वैपार की खोज में पशिमंगाल, बिहार, उडिसा, छारगंड में जाकर बसने लगे, मारवाडी समदाय एक दूरदर्शी समदाय है, समय के मान के अनुसार, ये होनार, युद्धा भी बने और बाद में जब समाज में वैपार की जरुवत बढ़ी, तो ये कुशल वैपारी भी बने मारवाडियों ने भारत में फाइनैंसर और शाहुकार की रूप में बिजनस की शुरुवात की सेट महताब चंद को मारवाडी बिजनस का गौड फादर माना जाता है, ये 1650 में नए बिजनस की खोज में नागोर से पटना गए और वहां बैंकिंग और फाइनैंस के बिजनस की शुरुवात की और आम लोगों के साथ-साथ नवाबों को भी फाइनैंस करने लगे 1715 में मुगल समराट फारूक शियार के द्वारा सेट मानिक चंद को नगर सेट और 1723 में समराट महमूट शाह द्वारा सेट फते चंद को जगत सेट की उपाधी से नवाजा गया बिंगॉल से मुगलों के पतन के बाद महरवाडी कम्यूनिटी 1830 से 1850 के बीच मुबमई में और लगभग 1870 में पूलकाता में बसी और वहाँ ये मनी लेंडर्स और ट्रेड ब्रोकर्स का काम करने लगे उस वक्त इन्होंने फ्रीडम मूव्मेंट को भी फंड किया महरवाडी कम्यूनिटी की प्रोस्पेरिटी के बीचे एक इंट्रेस्टिंग प्रथा भी जुड़ी होई है माना जाता है कि सोसाइटी में एक्क्वालिटी लाने के लिए महराजा अग्रिसेन ने एक ऐसी प्रथा शुरू की थी जो आज भी प्रचलन में है इस प्रथा के अनुसार मारवडी कम्यूनिटी में यदि कोई जरूरत मंद होता है तो पूरी कम्यूनिटी के लोग उसे एक इंट और एक रुपिया देकर सपोर्ट करते हैं इस तरह वो वेक्ती इटों से अपना घर बना सकता है और रुपे से अपना वैपार शुरू कर सकता है ऐसा करने से किसी को बोज भी नहीं लगता और उनकी अपनी कम्यूनिटी का आदमी अपने पैरों पर खाड़ा हो जाता है अधारों महारे देश यानि हमारे देश में आपका स्वागत है और अतिति देवों भवव जिसका मतलब है महमान भगवान का रूप होते हैं मारवाडी समाज के ये स्लोगन इनकी महमान नवाजी के गुणों को दर्शाते हैं मारवाडी एक बिजनस कमिनिटी है समाद सिवा राजनीती साइन्स आर्ट के साथ ही साथ मीडिया और नए स्टार्टप में भी मारवाडीयों का विशेश योगदान है मारवाडी समाज ने जिस तरह देश दुनिया में अपनी पहचान बनाई है वो तारीफ के कादल है जो काम कोई नहीं कर सकता वो काम मारवाडी कर सकते हैं इसके लिए इनकी एक बहुत ही प्रसद कहवत है जहाना पहुँचे रेल गाडी वहां पहुँचे मारवाडी